हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं CLASS IX HISTORY CHAPTER 5 SECTION 2.2 जो है उसको डिस्कस करेंगे, जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं how did the pastoralist cope with the with these changes, मतलब कि पेस्ट्रोलिस्ट ने किस तरह से अप-, मतलब ये जो चेंजेस हो रहे थे उस तरह मतलब अपनी लाइफ को किस तरह से सेटल किया, ठीक है। तो अब यहाँ पर बताया गया है कि पेस्ट्रोलिस्ट जो थे उन्होंने रिएक्ट किया कि अब इतने सारे चेंजेस हो रहे हैं तो मतलब उनको ना क्या करना, अपनी लाइफ को चलाने के लिए बहुत सारे वेज जो हैं वो डिफरेंटली यूज़ करने होंगे ताकि वो अपनी लाइफ स्टॉक को एंजॉय कर सके और मतलब सर्वाइव कर सकें। उन्होंने क्या किया, अपने कैटल्स की नंबरिंग को रिड्यूस कर दिया, मतलब जो भी उन्होंने पशु रखे थे, मवेशी रखे थे, जानवर रखे हुए थे, उनको कम कर दिया क्योंकि उनके पास चारा नहीं था, ठीक है। पहले क्या होता था, उनके पास बहुत ज़्यादा चारा होता था, मतलब पास्चर होता था, जिससे कि वो क्या करते थे, अपने मतलब, अ, कैटल्स को फीड करवा सकते थे, मतलब चरा सकते थे, उनको प्रॉपरली उनका मटेरियल जो था वो मिल जाता था। अब उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने ना जब उनके पास ग्रेजिंग ग्राउंड जो थे वहाँ पर कोई भी पास्चर मतलब नहीं मिल रहा था, किसी भी तरह का फोरेज नहीं मिल रहा था, उनके लिए बहुत डिफ़िकल्टी फेस करनी पड़ रही थी कैटल्स को तो फीड करवाने में। तो उन्होंने न्यू वेज जो थे मतलब न्यू एरियाज़ को डिस्कवर कर दिया और उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, वहाँ पर मूव करना शुरू कर दिया। 1947 के बाद कैमल और शीप के जो मतलब जिन्होंने कैमल और शीप को रखा था, जिनको रैकश कहा जाता था, उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, उन्होंने सिंध की तरफ मूव करना शुरू कर दिया और अपने कैमल्स को इंडस रिवर जो है उसके बैंक के मतलब, अ, वहाँ पर ग्रेज करवाना स्टार्ट कर दिया, वहाँ पर चराना स्टार्ट कर दिया जहाँ पर वो पहले हुआ करते थे, ठीक है। अब न्यू पॉलिटिकल बाउंड्रीज जो थी वो बन चुकी थी इंडिया पाकिस्तान की 1947 में, तो आप लोगों को पता है ना पार्टीशन हुआ था। तो इंडिया पाकिस्तान की जो न्यू बाउंड्रीज थी उसमें उन्होंने बोला कि यहाँ पर किसी भी तरह की मूवमेंट जो है वो बिल्कुल नहीं होगी, मतलब पेस्ट्रोलिस्ट जो थे उनके लिए थोड़ी और रिस्ट्रिक्शंस जो थी वो इम्पोज हो गई। उसके बाद अब उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, अब और नए प्लेसेस उन्होंने मतलब ढूंढना शुरू कर दिए जहाँ पर वो जा सकें अपने हर्ड के साथ, ठीक है। और रिसेंट ईयर्स में देखा गया उनकी माइग्रेशन जो थी वो होना स्टार्ट हो गई हरियाणा की तरफ। तो उन्होंने क्या करना शुरू किया, अपने शीप को लेके जाते थे वो एग्रीकल्चर फील्ड्स में, जहाँ पर हार्वेस्टिंग के बाद एरियाज़ को ओपन छोड़ दिया जाता है कुछ समय के लिए। तो वहाँ पर जब हार्वेस्टिंग हो जाती, मतलब कटाई हो जाती है फसल की, उसके बाद क्योंकि फसल काटने के बाद मैन्योर की भी ज़रूरत होती है जो कि एनिमल, एनिमल्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, क्योंकि उससे फर्टिलिटी जो है वो इंक्रीज़ होती है सॉइल की। तो इसलिए उन्होंने क्या किया, एग्रीकल्चर फील्ड्स में शीप्स को ग्रेज करवाना स्टार्ट कर दिया, जिससे कि एग्रीकल्चर फील्ड्स को भी प्रॉफिट हो और कहीं ना कहीं शीप को भी मतलब फ़ीड करने के लिए कुछ ना कुछ मिल जाएगा। कुछ सालों तक क्या हुआ, ये जो रिच पेस्ट्रोलिस्ट थे, उन्होंने ज़मीन खरीदना शुरू कर दिया और वो वहीं पर ही सेटल हो गए एक ही जगह, उन्होंने नोमैडिक लाइफ को छोड़ दिया, ठीक है। और कुछ जो थे वो सेटल हो गए पीजेंट्स के साथ में, कल्टीवेटिंग लैंड के ऊपर उन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, अब ट्रेडिंग करना शुरू कर दिया। और बहुत सारे जो मतलब पुअर पेस्ट्रोलिस्ट थे उन्होंने क्या किया, उन्होंने मनी लेंडर से उधार पैसा लेना शुरू कर दिया, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, उन्होंने बहुत ज़्यादा अपने कैटल्स को अपने मतलब शीप को क्या कर दिया था, लॉस्ट कर दिया, क्योंकि वो प्रॉपरली उनको फीड ही नहीं कर पा कर पा रहे थे, मतलब फीड ही नहीं कर करवा सकते थे। तो उन्होंने क्या किया, मतलब कुछ और एक्टिविटीज़ करना शुरू कर दिया जिससे कि वो मतलब सर्वाइव कर सके, और लेबरर का काम करना शुरू कर दिया। उन्होंने वर्किंग मतलब फील्ड्स में ही काम करना स्टार्ट कर दिया कि हाँ जैसे हम लोगों ने आपकी मनी वगैरह ली है तो हम आपके खेतों में काम कर लेते हैं लेबरर का, तो वो पैसे वगैरह जो हैं वो मतलब वहीं से ही अर्न करेंगे तो आप ही को रिटर्न कर देंगे। अभी तक ये जो सिर्फ पेस्ट्रोलिस्ट ही नहीं थे, उन्होंने मतलब कंटिन्यूली वो सर्वाइव कर रहे थे। बहुत सारे रीजन में और भी ज़्यादा ऐसी प्रॉब्लम्स देखी देखने को मिली, और भी ज़्यादा ऐसे मतलब आ, हम लोग बोल सकते हैं मतलब बहुत सारे रीजन्स जो थे उनकी नंबरिंग में पेस्ट्रोलिस्ट की एक्सपेंशन हो रही थी। वो मतलब कुछ डिकेड्स पहले हम लोग बोल सकते हैं उनकी नंबरिंग इंक्रीज़ होती जा रही थी, बढ़ती जा रही थी, क्योंकि पेस्ट्रोलिस्ट लैंड जो पास्चर्स जो लैंड थी वो एक जगह पर उनको मिल नहीं रही थी, है ना, वो मतलब पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी थी। अब उन्होंने कुछ और डायरेक्शंस यूज़ करी, मूवमेंट करना शुरू कर दिया, अपने हर्ड्स की साइज़ को रिड्यूस कर दिया, कैटल्स कम कर दिया उन्होंने। और मतलब ये पेस्ट्रलिस्ट एक्टिविटीज़ के साथ साथ उन्होंने कुछ और मतलब इनकम अर्न करने वाले वेज यूज़ किए, जिससे कि मॉडर्न वर्ल्ड में तो आप लोगों को पता है कि बहुत सारे चेंजेस हो चुके थे, टेक्नोलॉजी आ चुकी थी और हर कोई मतलब अर्न कर सकता था। अब बहुत सारे इकोलॉजिस्ट जो थे वो ये बिलीव करते थे, वो ये सोचते थे कि ड्राई रीजन्स में मतलब जैसे ड्राई रीजन्स हो गए, माउंटेन्स हो गए, वहाँ पर पेस्ट्रोलिज्म जो है मतलब नोमैडिक लाइफ जो है वो अभी भी मतलब सर्वाइव कर सकते हैं, वो करने जोगे है, क्योंकि वहाँ पर कुछ हद तक उन पर रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, ठीक है। और कुछ ऐसे चेंजेस सिर्फ और सिर्फ ये ऐसे चेंजेस जो थे वो पेस्ट्रलिस्ट कम्युनिटी को ही नहीं फेस करने पड़े इंडिया में, और भी बहुत सारी मतलब आ, हम लोग बोल सकते कम्युनिटीज़ थी जिनको ये सब फेस करना पड़ा।
और वर्ल्ड के अदर पार्ट्स में भी कुछ न्यू लॉज लगाए गए, सेटलमेंट पैटर्न को चेंज किया गया, पेस्टलिस्ट कम्युनिटीज़ को कहा गया कि आपको अपनी लाइफ स्टॉक को अर्न करने के लिए कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे, मतलब कुछ चेंज लाना पड़ेगा, मतलब अल्टरेशन होगी। तो ये सब कम्युनिटीज़ जो थी उन्होंने किस तरह से चेंजेस लाए और मॉडर्न वर्ल्ड में उन्होंने सर्वाइव किया, तो ये सब हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है। तो आगे हम लोग नेक्स्ट सेक्शन जो है, सेक्शन थर्ड जो है वो नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। Thanks for listening and stay blessed always.